सब्सक्राइब करें नेक्जोन टेक को और बेल अकन दबा दीजिए लेटेस्ट टेक्नलोजी वीडियोस सबसे पहले देखने की तो दोस्तो जल्दी सैमसंग गेलक्सी M40 का सक्सेसर M50 लाँच होने वाला है और इसकी जो है आलमोस्ट हर एक स्पेसिफिकेशन जो है लीक हो च चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं तो दोस्तों सबसे पहले बात कर लेते हैं इस फोन की डिजाइन के बारे में तो दोस्तों यहां पे आपको देखने को मिलेगी 6.4 इंचिस की सूपर MLED पंच होल डिस्प्ले और जो आपको रिजूशन मिलने वाला है वो मिलने व का और दोस्तों साथ में आपको इन डिस्प्ले फिंगर बिंट भी इस फोन में देखने को मिलेगा और दोस्तों बात करें इस फोन की परफॉमेंस के बारे में दोस्तों इस फोन में आपको देखने को मिलेगा स्नेप्टरन की तरफ से 7-12 का प्रोसेसर जिसकी जो परफॉम संसर होगा या primary lens होगा वह आपका 48MP का samsung कि तरफ से samsung GM1 sensor और आपको एक मिलेगा 13MP का ultra wide lens और एक मिलेगा 5MP का portrait lens और दोस्तों बात करें इस phone के selfie camera के बारे में तो दोस्तों selfie camera आपको मिलेगा punch hole selfie camera जो की होगा 32MP का और दोस्तो बात करें इस phone की battery के बारे में दोस्तो इस phone में आपको देखने को मिलेगी 5000 mAh की battery और साथ में आपको 15W fast charger in the box देखने को मिलेगा और साथ में दोस्तो इस phone में आपको triple card slot, 3.5 mm jack और C type port आपको देखने को मिलेगा और दोस्तों बात करें इस phone के variants के बारे में तो आपको इस phone में देखने को मिलेंगे दो variants एक होगा 464 का और एक होगा 6128 का और दोस्तों बात करें इस phone के base variant की price की तो आपको base variant की price around 16,000 के राउंड आपको इस phone देखने को मिलेगा और बात करें यार इस phone की launch date की तो ये phone इंडिया में November के 3rd week में launch होगा तो दोस्तो Samsung Galaxy M50 एक all-rounder phone होने वाला है इसमें आपको बड़ा battery, बड़ी screen और साथ में एक अच्छा गासा processor और एक अच्छा camera आपको इस phone में देखने को मिलेगा तो दोस्तों ये तक हो Samsung Galaxy M50 का confirmation I hope ये वीडियो आपको अच्छी लगे होगा और ये वीडियो आपको अच्छी लगे होगा तो वीडियो को like कर दीजएगा और चैनल को subscribe नहीं किया तो चैनल को subscribe कर दीजएगा बनीरी नेक्स उन टेक के साथ फीचर में अच्छी वीडियो आती रहेंगी